सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं सोचता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने कोई भी ऑनलाइन साइट में कुछ भी शॉपिंग करते हैं और वो प्रोडक्ट आपको डिलीवर नहीं होता है और बहुत ही ज़्यादा लेट होता है, और मेरे साथ जो प्रॉब्लम हुआ था डिलीवरी कंपनी के थ्रू हुआ था, जो मुझे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा लगा। अगर आपका इसी तरह प्रॉब्लम हो रहा है तो आपको क्या स्टेप लेना है, आज इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। अगर आपने इंटरेस्टेड हैं इसी सारे टॉपिक के बारे में जानने के लिए तो इस वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरे शुरू से लेकर एंड तक देखता रहिए। सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अभिषेक एंड आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel star Abhishek technical. So friend, चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको बताता हूँ कि डिलीवरी कोरियर ने मेरा क्या प्रॉब्लम क्रिएट किया। तो चलिए आपको यहाँ पर मेरा फ़ोन का स्क्रीन पर यहाँ पर आपको कुछ दिखाता हूँ। देखिए, यहाँ पर मैं my order section को जाता हूँ। मैं एक मी का टेन वाट का चार्जर ऑर्डर किया था। वो जो चार्जर इतना अच्छा मुझे नहीं लगा, इसलिए मैं इसको रिटर्न कर दिया। यहाँ पर रिटर्न भी अप्रूव भी हुआ था और वो जो पिकअप करने के लिए वो डिलीवरी कोरियर को यहाँ पर भेज दिया। देखिए उसके बाद क्या हुआ, डिलीवरी कोरियर ने मुझे मिस कॉल दे के कॉल को काट कर दिया था और उसके बाद यहाँ पर मैसेज आता है कि our executive was unable to reach you. उसके बाद ये जो चार्जर का जो रिटर्न डेट वो चला गया और उसके बाद देखिए यहाँ पर जो रिटर्न था वो कैंसिल हो गया और ये जो चार्जर वो सेलर के पास नहीं पहुँच पाया, इसलिए यहाँ पर ये कैंसिल हो गया, रिटर्न कैंसिल हो गया। मेरा तो यहाँ पर ये जो चार्जर का प्राइस था फोर फोर्टी नाइन रुपीज़, वो तो लॉस हो गया और उसके बाद मैं कुछ भी नहीं कहा, वो टोटली चला गया। और उसका कुछ दिन के बाद फ्लिपकार्ट को कॉल किया, उन्होंने बोला कि अगर अपने फोर्टी एट our के अंदर हमको कॉल करते हैं तो वो कुछ एक्शन ले पाते, लेकिन अभी तो टाइम चला गया था तो इसलिए मैं उनको छोड़ दिया और कुछ भी नहीं किया। तो देखिए फिर से इसी तरह प्रॉब्लम मेरे साथ और एक बार हुआ। देखिए मैं ये जो स्क्रीन गार्ड ऑर्डर किया था बहुत ही ज़्यादा छोटा था और पहले उसमें फिंगरप्रिंट था, इसलिए मैं इसको रिटर्न के लिए डाल दिया और रिटर्न भी अप्रूव हो गया। और वो भी पिकअप करने के लिए वो भी मैसेज आता है कि डिलीवरी कोरियर ने आपका पिकअप करेगा। और वो courier boy मुझे कॉल किया था, मैं तुरंत उसको रिसीव कर दिया और मैं उनको बोला कि मेरा एक पिकअप का एक रिक्वेस्ट था तो आओ और ये जो स्क्रीन गार्ड है उसको ले जाओ। लेकिन उन्होंने मुझे मना कर दिया। उन्होंने बोला कि आप हमारे पास आओ और हमको प्रोडक्ट दे के जाओ। मैंने बोला ये क्या सर्विस है, ये तो होम पिकअप के लिए जो रिक्वेस्ट था, लेकिन मैं क्यों जाऊँ आपके पास। वो बोला कि हमारा ऑफिस का जो बॉस है वो हमें पेट्रोल का चार्ज नहीं देते हैं, क्या आप देंगे। इसी तरह बहुत सारे कुछ बात मुझे बताया। और वो जो courier boy मुझे बोला कि आपका एरिया में हमारा सर्विस नहीं है, तो मैं उनको बोला अगर सर्विस नहीं है
तो पिकअप आपके कंपनी के थ्रू क्यों हुआ?
और मैं उनको बोला कि जो इकैट और इकम वो तो हमारा होम डिलीवरी करते हैं और वो भी कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करते हैं। और उसके बाद वो जो courier boy मुझे बोलता है कि मैं कल आऊँगा और आपसे ये जो प्रोडक्ट को पिकअप कर दूंगा, लेकिन एक दिन के बाद जब मैं इसको कॉल करता हूँ तो वो पिकअप नहीं करता है। तो देखिए उसके बाद मैं क्या किया, मुझे लगा कि इसी बार भी ये प्रॉब्लम होगा। यहाँ पर जो मेरा जो स्क्रीन गार्ड का जो रिटर्न का जो रिक्वेस्ट है वो यहाँ पर अगर ख़त्म हो जाता है और पिकअप नहीं करते हैं तो ये जो रिटर्न कैंसिल हो जाएगा। तो इसलिए मैं यहाँ पर क्या किया, मैं ट्विटर पे गया और उनको ट्वीट किया डिलीवरी को। मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा कि उनका जो रिस्पॉन्स बहुत ही जल्द आया। देखिए पहले तो एक ट्वीट किया था और उसके बाद उनको मैसेज भी किया था। देखिए उनका जो रिस्पॉन्स मुझे बहुत ही जल्द आया। देखिए उनको लिखा था कि delivery executive denied doorstep delivery, यानी जो डिलीवरी बॉय है वो हमारे एरिया पे नहीं आ रहा है। और उसके बाद मैं उनको लिखा कि they don't call me then the message appear, pickup will be attempted again as our executive was unable to reach you. और मैं उनको जो ए डब्ल्यू बी नंबर है उनको भी भेज दिया और प्लीज़ हेल्प। उसके बाद देखिए क्या हुआ, और उसके बाद वो लिखा कि वही अपोलोजाइज, ऐसा ऐसा कुछ यहाँ पर लिख दिया और मैं उनको मेरा जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो भी भेज दिया। देखिए उसके बाद उनके तरफ से तुरंत कॉल आता है।
डिलीवरी का कस्टमर केयर मुझे कॉल किया और पूछा कि मेरा प्रॉब्लम क्या क्या है और मैं उनको सब बताया। उन्होंने मुझे माफ़ी मांगा और मुझे बोला कि हमने फिर से जो पिकअप का रिक्वेस्ट देते हैं और फ्रेंड सब सही हुआ। और उसका एक दिन के बाद यानी आज मेरा जो पिकअप का रिक्वेस्ट वो कंप्लीट हो गया और courier boy भी
वो हमारा घर पे आता है और लेके जाता है और कुछ भी वो बक बक नहीं करता है और कुछ भी नहीं बोलता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं और भी बहुत सारे बंदे का इसी तरह प्रॉब्लम हो रहा है।
कोई यहाँ पर लिख रहा है कि why your people not returning my parcel if doesn't delivered, और कोई लिख रहा है कि they cancelled without calling me, यानी कॉल नहीं करते हैं वो डायरेक्ट प्रोडक्ट को कैंसिल कर देते हैं। और भी कितने सारे प्रॉब्लम यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। अगर आप चाहे तो ट्विटर में भी आप ये सभी प्रॉब्लम को पढ़ सकते हैं।
अगर आपका इसी तरह प्रॉब्लम होता है जैसा कि आपका प्रोडक्ट आपका जो नियरेस्ट होम में है लेकिन वो आपको कॉल करते हैं और कॉल काट देते हैं और आपका जो प्रोडक्ट को कैंसिल कर देते हैं या कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आपको पहले क्या करना है, पहले आप जहाँ से भी वो प्रोडक्ट को ऑर्डर किए हो, जैसा कि अमेजॉन या फ्लिपकार्ट जहाँ से भी ऑर्डर किए हो, सबसे पहले उसका कस्टमर केयर के साथ बात करना है और उसके बाद आपका जो प्रोडक्ट जो भी कोरियर के साथ शिफ्ट हुआ है उसी कोरियर कंपनी का कॉल करने के लिए कोशिश कीजिए। अगर उनका नंबर नहीं मिलता है तो आप वो जो कोरियर कंपनी को टैग करके आपको ट्विटर में ट्वीट करना है और ट्वीट करने से उनका रिस्पॉन्स भी आपको मिल जाएगा। लेकिन मेरे जो यहाँ पर प्रॉब्लम हुआ था डिलीवरी कोरियर कंपनी के थ्रू उनका भी रिप्लाई मुझे बहुत ही जल्द मिल गया था। हमारे एरिया में जो आता है कोरियर बॉय, उनका तो बिहेवियर मुझे पहले अच्छा नहीं लगा, लेकिन इनका जो कस्टमर केयर का सर्विस है वो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा और उन्होंने बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है और बहुत ही अच्छे से सपोर्ट किए। और जो एक दिन के बाद और वो जो कोरियर बॉय आता है और मेरा जो पार्सल पिकअप कर देता है, ये मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा और उन्होंने पूरे इंस्टेंट एक्शन लिया, ये भी मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। अगर इस वीडियो को डिलीवरी कोरियर कंपनी का कुछ बंदे देख रहे हैं तो मैं आपको ये बोलना चाहूँगा, आपका जो सर्विस को और भी इम्प्रूव करना चाहिए। बेसिकली आपका जो डिलीवरी बॉय आते हैं और उनका जो मेन हब होता है उनके साथ भी आपको कॉन्टैक्ट करना है
और ये सभी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बोलिए।
अगर आपका इसी तरह प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा बढ़ेगा तो आपका जो डिलीवरी कोरियर कंपनी है उसके ऊपर कोई भी ट्रस्ट नहीं करेगा, वो डूब जाएगा। और अभी तो उसका नाम बहुत ही अच्छा खासा है, अगर इसी तरह फ्रॉड करते हैं, स्कैम करते हैं तो ये जो कोरियर कंपनी उतना अच्छा नहीं चल पाएगा। तो इसलिए सबसे पहले आपको आपका जो सर्विस को इम्प्रूव करना होगा। फ्रेंड्स, वीडियो को तो आपने देख लिया, इस वीडियो का एंड में मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इस वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आपने एक एक लाइक करते हैं तो मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, तो इसलिए फ्रेंड्स एक लाइक तो बनता है। और फ्रेंड्स अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं फिर भी हमारे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किए हो तो फ्रेंड्स आप क्या कर रहे हो, ये जो रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन देख रहे हैं उसी को दबा के सब्सक्राइब कीजिए और उसके पास में जो बेल आइकन है उसी को दबा के ऑल कर दीजिए, क्योंकि यूट्यूब में मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले चला जाएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर से मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।